साराम गर सांसा साने दा, साराम गर सांसा मेरे हम दमा परी रहत्पार सांसा दी दे बुब आ जना की रहा लग्षारी है कि दूए एड़ी बखाए बशाए रही तो आएगी मिलसे बहाँ सारी रहे बूल नाचा नामी रम्या है है ए मेरी माँ ए मेरी माँ बस एक माँ की महबत दिखाई देती है बस एक माँ की महबत दिखाई देती है जमी पर एक ही औरत दिखाई देती है देती है ए बूल ही माँ तेरे चेहरे की जुर्यों की कसं हर एक लकीर में जन्नत दिखाई देती है दर है लकीर में जन्नत दिखाई देती है मा की सूरत देखे के मुह फेरना अच्छा नहीं याद रखना मा के दिल को तोड़ना अच्छा नहीं याद रखना मा के दिल को तोड़ना च्छा नहीं आप लोगों ने रखनी साबरी का ये कलाम सुना होगा अपने माबाप का तो दिल न दुखा दिल न दुखा और जरा मेरा ये कलाम सुनिए जो कि मेरा यूटूब पे पड़ा हुआ है साथी वली साबरी के नाम से बहुती मकबूल कलाम है ये मेरा जहां जाता हूँ इस कलाम की फरमाईश होती है वो कलाम आप लोगों के सामने पेश करहा हूँ जरा सुनिएगा मेरी माबेने खास तबज़ दे चाँ आरे नादा तेरा रिश्टा नभी से तूट जाएगा अरे नादा तेरा रिश्टा नभी से तूट जाएगा अगर मा रूठ जाएगी खोदा भी रूठ जाएगा अकर वारों के जाएगा गोना भी में ढाएगा अगरलने पी जाएगा जाएगा रें बढ़ाओ तोड़ी आवाज बढ़ाओ अल्ला आपको जंगत रसी करे आमीन सुम्मा आमीन हालो आरे नादा तेरा रिष्टा नभी से तोट जाएगा आरे नादा तेरा रिष्टा नभी से तोट जाएगा आरे नादा तेरा रिष्टा नभी से तोट जाएगा अगर मार रूठ जाएगी खोद भी रूठ जाएगा आरे नादा रूठ जाएगी खोद भी रूठ जाएगा जो लोग जाना चाह रहे हैं सलाम को सुनकर जाएगा ऐसा कलाम मैं जल्दी पेश नहीं करता हूँ सुनिएगा क्या सुनाता हूँ सुनो ए हिंदू मुस्लिम सीखी साई पढ़ो कोरान के पारे रटो तुलसी की चौपाई सभी धर्मो निमा का मरतबा उचा बताया है वो खुश की सिमती हैं जिसके सर के उपर मा का साया है अगर मा घर में गए तो समझो चारो धाम घर में है तुम्हारे वासिते अल्लाह का इनाम घर में है आया होने नहीं देती ये कितनी तंगी रहती है पिला कर दूद अपने लाल को खुश रंगी रहती है कभी बाहों मिले कर प्यार से जूला जूलाती है सुलाने के लिए आुलाद को लोरी सुनाती है करो ताजीम इसकी तुमको दोजख छुना पाएगी कसम अल्लाह की तुमको यही जन्न पे दिलाएगी तुमको यही जन्न पे दिलाएगी कभा हो जाएगी यह तो मुकतर फूट जाएगा कभा हो जाएगी यह तो मुकतर फूट जाएगा एं मुसल्मानों अगर मारूठ जाएगी खोदा भी रूठ जाएगी कभा हो जाएगी खोदा भी रूठ जाएगी मेरी मावेनों यह कवाली अच्छी लग रही है की नहीं आप लोगों के लिए पेश कर रहा हूँ और एक बात बतादू फिरी में कवाली नहीं सुनी जाती है मेरे भाई लोग तो नवाजी रहे हैं आप भी देख रही हो आपी का बच्छा हूँ मैं आपी का लड़का हूँ मैं महनत कर रहा हूँ मैं देखना चाता हूँ कौन सी यसी मेरी माव एठी हुई है जो मुझे दस रुपए देती है ज्यादा बढ़ा सवाल नहीं है हाँ भाई हख है मांगने का है कि नहीं तो सुनिये कैसे सिकंदर और इकलंदर धी पले हैं इसकी गोदी में जमाने में पयंबर धी पले हैं इसकी गोदी में यह लड़काए की लड़की है अच्छा बड़ा खुर्सूरत लड़का है बहुत शुक्रुजार हूं तुनिये गाव सिकंदर और इकलंदर धी पले हैं इसकी गोदी में जमाने में पयंबर धी पले हैं आरहा है आरहा है झाल